जिस आदमी ने शादी नहीं कर रखी, जो आदमी फौज में रहा है, जहाँ पे कि धर्म के नाम पे बोलते हैं सर्वधर्म स्थल, वहाँ पे सब जाकर के पूजा कर सकते हैं, वहाँ पे चारों धार्मिक ग्रंथ पड़े होते हैं। जिस आदमी का पहला commanding officer general, lieutenant general famous Syed Ata Hasnain रहा है, उस आदमी को अगर आज बोला जाए कि ब्राह्मण और राजपूत वाली बात करी जाए, उस आदमी को बोला जाए जिसने चौबीस आतंकवादी मारे हैं, जिसके जिंदगी में काम एक ही रहा है फौज में, गोलियां ठोकना, तो उसे ब्राह्मण और राजपूत की बात करी जाएगी। ये तो मेरे को लगता है कि सब देख ही रहे होंगे अच्छे तरीके से।
सर, इसीलिए मैंने कहा था ये नेता नहीं है, <laughs> ये, ये अच्छे इंसान है, ये नेता और राजनीति में अलग है, क्योंकि चुनाव तो लड़ा ही जा रहा है ना,
ये, ये, ये
उत्तरा उत्तराखंड को इसी चीज की जरूरत है आज, और उत्तराखंड इसी की उम्मीद कर रहा है, और उसी उम्मीद को पूरा करने के लिए तो arvind kejriwal जी बार बार यहाँ पे आकर के जनता को समझा रहे हैं।
उसमें ब्राह्मण राजपूत सबकी बात होगी।
आज अगर हम स्कूल बनाएंगे, उसमें ब्राह्मणों के बच्चे भी पढ़ेंगे, ठाकुरों के बच्चे भी पढ़ेंगे, दलितों के बच्चे भी पढ़ेंगे, मुसलमानों के बच्चे भी पढ़ेंगे, बनियों के बच्चे भी पढ़ेंगे, क्रिश्चियंस के बच्चे भी पढ़ेंगे, सिखों के बच्चे भी, सबके बच्चे पढ़ेंगे। हम अस्पताल बनाएंगे, सबका इलाज होगा वहां पे। तो मेरी तो सभी लोगों से उम्मीद है कि हमें वोट दो, हम सबके लिए काम करेंगे।
अरविंद, आप हमारे ही मंच पे थे एक हफ्ते पहले, आपने बोला था कि देखिए हम गोवा जीत रहे हैं, आपने एक सर्वे का नाम लिया था कि ये देखिए इन्होंने हमें इतनी सीट दी है, उसी सर्वे ने आपको उत्तराखंड में जीरो टू वन सीट दी है। अब ये मानेंगे या उसी को कोट करेंगे?
उत्तराखंड में ही हमारा पहला चुनाव है और जब भी कोई नई पार्टी आती है उसके वोट्स को एस्टिमेट कर पाना बहुत मुश्किल होता है। मैं दिल्ली का एग्जांपल देता हूं। दिल्ली में 2013 में हम चुनाव लड़े, 8 दिसंबर को चुनाव था। आप गूगल सर्च मार लो या अपने टीवी चैनल में पता कर लेना कि नवंबर के महीने में जो सर्वे आ रहे थे दिल्ली में, वो हमें 6% वोट दे रहे थे और कह रहे थे एक भी सीट नहीं आएगी, सबकी जमानत जब्त होएगी। 28 सीट आई, सरकार बन गई। तो सेफोलॉजिस्ट्स कहते हैं कि कोई भी नई पार्टी होती है उसके वोट्स को एस्टिमेट कर पाना बहुत मुश्किल होता है। उसमें क्या होता है, हर आदमी कहता है यार मैं तो इनको वोट दे रहा हूं, पता नहीं पड़ोसी दे रहा है कि नहीं दे रहा। आज उत्तराखंड के अंदर लोग ये अगर किसी से पूछे भाई कांग्रेस को वोट क्यों दोगे, जवाब ही नहीं है। कांग्रेस का कोई एजेंडा ही नहीं है, कांग्रेस कुछ बात ही नहीं कर रही। पूछो भाई बीजेपी को वोट क्यों दोगे, कोई जवाब नहीं है, बीजेपी कोई एजेंडा ही नहीं है। आम आदमी पार्टी को वोट क्यों दोगे, सबको पता है। ये स्कूल बनाएंगे, अस्पताल बनाएंगे, ये बिजली ठीक करेंगे, इन्होंने दिल्ली में भी करी है, सबके यहाँ से रिश्तेदार रहते हैं दिल्ली में उत्तराखंड के लोगों के। तो आज आम आदमी पार्टी का एजेंडा है, तो लोग क्यों नहीं वोट देंगे? एक सीधा सा क्वेश्चन है भाई, उन दोनों को वोट देने से तो कोई फायदा ही नहीं है। उनको देके देख लिए 10-10 साल, और देके देख लें, ढर्रा तो वही रहना है। आम आदमी पार्टी को एक ट्राई करके देख सकते हैं लोग।
तो आप अपनी जो लिमिटेशंस हैं उत्तराखंड में वो एक्सेप्ट कर रहे हैं कि नई पार्टी है?
क्या नई पार्टी है, नए फेसेस हैं, नई सोच है, नए आइडियाज हैं, नए चेहरे हैं। यही उत्तराखंड मांग रहा है। पुरानी पार्टियां, पुराने चेहरे तंग आ चुके हैं लोग।